दोस्तो आप सभी जानते होंगे कि उट एक वर में 21 लिटर पानी पी सकता है लेकिन क्या आप जानते हैं कि जब रेगिस्तान में उट को पानी नहीं मिलता तो वे पानी की पूर्ती कहां से करता है मैं आपको बता दूँ उट का कूबर फैट और पानी का स्टोर होता है जब उट को पीने के लिए पानी नहीं मिलता तो स्टोर फैट और पानी अपने आप उट को एनरजी देने लग जाते हैं फैट पिगड़कर एनर्गी बन जाती है जो उट को काम करने की शमता देती है इसी कारण करक्ती धूप में भी उट काम करते रहते हैं और अपने माली को कभी निराश नहीं करते दोस्तो वीडियो का लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूला